Hello guys, good morning to all. My name is Shivam Tyagi. Welcome to Study Funda. So here is the complete newspaper analysis of 18 to 21 April 2021. Let's start the session. Our first news is तो ये हमारा नया कोर्स लॉन्च हो चुका है C A P F R M two thousand twenty one. तो ये 2021 के लिए नया कोर्स लॉन्च हुआ है। इसमें सारे आपको वीडियो लेक्चर मिलेंगे, किसी भी सब्जेक्ट के हो, भले वो पेपर वन से रिलेटेड हो, भले वो पेपर टू से रिलेटेड हो। इवन इसमें जो हमने टेस्ट सीरीज भी इसी के अंदर इंक्लूड कर दी है, जो पेपर टू के करीबन टेन टेस्ट है उनका आपको एवेल्युएशन होके भी मिलेगा। तो आप ये देख सकते हैं हमारे स्टडी फंडा की ऐप पे जाके, बहुत एंड्रॉयड और आई ओ एस में अवेलेबल है। तो इसमें जो जो कवर है, देखिए पेपर वन के सारे वीडियो लेक्चर हैं, सारी पीडीएफ, उनकी टेस्ट सीरीज़, ऐसी पेपर टू की वीडियोस, उसकी टेस्ट सीरीज़ और करंट अफेयर का पूरा पार्ट, और जो भी आपको डिस्कशन में जो भी प्रॉब्लम है वो हम सब डाउट क्लियर करेंगे। तो जो भी इसका है पूरा कोर्स है ये, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और कोई भी दिक्कत है तो आप इस नंबर पर इंक्वायरी कर सकते हैं। हमारा Whatsapp नंबर है, इस पर आप Whatsapp करके इंक्वायरी कर सकते हैं। प्लीज़ कॉल मत कीजिएगा, इस पर कॉल लगेगी नहीं, केवल Whatsapp इंक्वायरी नंबर है, जो भी आपको Whatsapp पे ही पूछेंगे। आगे चलते हैं अपनी पहली न्यूज़ की तरफ। Bustard poaching in Pakistan shock activist. तो पता ये पाकिस्तान में देखिए कर्नल है, इतने पढ़े लिखे आ, मतलब मेजर हैं, कर्नल भी नहीं बताइए मेजर हैं, पढ़े लिखे ही होंगे तभी मेजर बने और ये मतलब हंटिंग कर रहे हैं। तो इन्होंने इसको मारा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। ये पाकिस्तान के हैं कोई मेजर, डोंट नो। तो अपने इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो नेशनल एनिमल है। नेशनल एनिमल किसका है? नेशनल एनिमल कह रहा हूँ, स्टेट बर्ड है, सॉरी नेशनल एनिमल नहीं, स्टेट की बर्ड है, स्टेट बर्ड है राजस्थान की। याद रखिएगा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो स्टेट बर्ड है राजस्थान की। इसकी बहुत ज़्यादा पोचिंग होती है। इसका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। याद रखिएगा इसका स्टेटस जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये पाकिस्तान में भी पाई जाती है, इंडिया में भी पाई जाती है। इंडिया के किस किस रीजन में पाई जाती है? गुजरात वाले रीजन में, गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, इस वाले रीजन में बर्ड पाई जाती है। ये बर्ड जो है इसलिए बोलते हैं क्योंकि लॉन्गेस्ट फ्लाइंग करके आती है, बहुत ज़्यादा फ्लाइंग करती है, बहुत दूर दूर देशों से इंडिया में आती है, तो इसीलिए इसको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बोला जाता है। कोई बात नहीं, अब ये मार रहे हैं, अब इसमें हम कुछ कर नहीं सकते, लेकिन इनकी निंदा करिए जितने भी एक्टिविस्ट थे उन सबने। देखिए और फोटो और खिंचा रहे हैं, क्या ही बोले। आगे चलते हैं अपने बस काम का जो था वो बस आईयूसीएन स्टेटस था, स्टेट बर्ड है, ये दो न्यूज़, बस इस, इस न्यूज़ से दो ही अपनी चीज़ काम की है। हम आगे चलते हैं। PM suggest curtailment of Haridwar Kumbh Mela. तो कुंभ मेला में प्राइम मिनिस्टर मोदी मना कर दिए हैं कि जाने की जरूरत नहीं है, घर से ही आप अगले साल चले जाइएगा। कह रहे हैं कम से कम लोग जाएं, शाही स्नान इतने ना करें, सजेस्ट कर रहे हैं, आगे आपकी इच्छा है। तो इंपॉर्टेंट क्यों है, तो याद रखिएगा जो कुंभ मेला है वो हमारी यूनेस्को में इंक्लूड किया गया है। ये पहले यूनेस्को में नहीं था, अभी इसे यूनेस्को में 2018 या 19 में इंक्लूड किया गया है as a intangible heritage site. Intangible heritage site में इंक्लूड किया गया है। और जो 2019 का जो कुंभ हुआ था उसने गिनीज रिकॉर्ड बनाया था इन तीन चीज़ों में। तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा ट्रैफिक क्राउड मैनेजमेंट हुआ था, इतनी भीड़ आई थी यहाँ पे कि सैटेलाइट से भी देख सकते थे, लेकिन उसको मैनेजमेंट का काम जो हुआ था बहुत बढ़िया तरीके से हुआ था, इसमें गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला है। दूसरा पेंट माई सिटी एक कैंपेन चला था, उसके तहत इसको अवार्ड मिला था। और तीसरा सबसे बड़ा सैनिटेशन प्रोग्राम यहाँ चला था। तो इन तीन तीन चीज़ें के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज हुआ है कुंभ मेले का। तो याद रखेंगे कुंभ मेला को UNESCO representative list of intangible cultural heritage site of humanity, ये इतना बड़ा याद करने की जरूरत नहीं है, बस यूनेस्को की इंटेंजिबल जो ह्यूमैनिटी वाली साइट्स हैं उसमें इंक्लूड किया गया है। ये ग्यारह साल बाद लगता है और चार चार साल बाद लगता है, वो हर बारह साल और चार चार साल बाद ऐसे लगता है। कहाँ कहाँ लगता है तो याद रखेंगे, एक तो प्रयागराज में लगता है, प्रयागराज जहाँ गंगा यमुना और सरस्वती जो मिलती है वहां लगता है। हरिद्वार, हरिद्वार में कौन सी नदी है तो गंगा, गंगा के किनारे लगता है। फिर एक कहाँ होता है, एक उज्जैन में लगता है। उज्जैन में कौन सी नदी है तो शिप्रा नदी, शिप्रा नदी है। ये सवाल पूछा गया था उज्जैन में कौन सी नदी के किनारे लगता है, तो शिप्रा नदी के किनारे लगता है। और नासिक, नासिक में जो है वो गोदावरी नदी के किनारे लगता है, गोदावरी नदी। तो आपको नदियों का नाम भी याद होना चाहिए। हर चार साल बाद लगता है कुंभ और उसके फिर बारह साल बाद लगता है महाकुंभ, ऐसे बोलते हैं। तो ये कोई जो मैंने नदियों के नाम बताए या लास्ट पॉइंट में लिखा भी है, आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, यही पूछा जाएगा और इससे कुछ नहीं पूछा जाएगा। आगे चलते हैं। शाही स्नान कब हुआ, कौन सा अखाड़ा उसमें नहा रहा है धो रहा है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। हमारे जो काम का है वो इतनी बस ये वाली फोटो है, बस आपको वो याद रखनी है। आगे चलते हैं। Aries facility will host the support centre for Aditya L one. तो एरीज का बस आपको याद रखना है ये क्या चीज है और ये कहाँ लोकेटेड है। तो इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा, एरीज की फुल फॉर्म है Aryabhatta research institute for observational science. मैं फिर से बोल देता हूँ, Aryabhatta research institute for observational science. ये नैनीताल में सिचुएटेड है। ये कुछ नहीं है, ये मिनिस्ट्री ऑफ जो डीएसटी है, department of science and technology, उसके तहत का पार्ट है। एक कोई बहुत बड़ा ऑब्जर्वेशन हाउस है जो गतिविधियों को नोट करता है। तो जो हमारा आदित्य एल वन है, आदित्य एल वन क्या है ये मैं बता देता हूँ, फिर आपको ये न्यूज समझ में आ जाएगी क्या बात हो रही है। Aditya L one, Aditya L one जो हमारा सेकंड मिशन है टू सन। पहला मिशन कौन सा था तो एस्ट्रोसेट पहला मिशन था जो सन की स्टडी करने गया था इंडिया की तरफ से। ये जो आदित्य एल वन है दूसरा मिशन है, याद रखिएगा। आपको इसमें घुमा सकते हैं कि आदित्य एल वन जो है पहला मिशन था सन के लिए, तो नहीं, ये दूसरा मिशन है जो इसरो की तरफ से सन की तरह सन की स्टडी करने के लिए गया था। किस चार सौ किलो का है और किस व्हीकल से गया था तो पी एस एल वी से गया था जो एक्सेल कॉन्फ़िगरेशन की थी। और it will be inserted in the halo orbit around the L one point. अभी ये लैग्रेंज पॉइंट क्या होता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये केवल अर्थ की स्टडी करेगा, अर्थ की कोरोना, अर्थ में भी पता है आपको कोरोना होता है <laughs> जो उसकी आउटर सरफेस है उसको बोलते हैं कोरोना। तो सन की कोरोना की स्टडी करेगा, उसमें कैसी कैसी एमिशन निकलती है वो सबको स्टडी करेगा। तो ARIES is autonomous institute under the department of science and is located in Nainital. तो इससे जो भी डेटा आएगा, आदित्य एल वन जो ऊपर सैटेलाइट है उससे जो भी डेटा आएगा वो इसके अंदर जाएगा और ये जो है एरीज जो है ये इसका डिटेल रिसर्च करेगी। बस इसमें और कोई काम नहीं है, अपने काम का बस इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा। आदित्य एल वन किससे रिलेटेड है ये याद रखिएगा और ये कैसी व्हीकल पे गया ये याद रखिएगा। लैग्रेंज पॉइंट कुछ नहीं होता, मान के चलिए ये हमारा सन है और ये हमारा अर्थ है, ये हमारा अर्थ है, ये एक सन है। तो यहाँ पे कोई ऐसा पॉइंट होगा बीच में कि दो ऑब्जेक्ट के बीच का कोई ऐसा पॉइंट, इसकी फुल फॉर्म ये होती है या डेफिनेशन बोलेंगे तो दो ऑब्जेक्ट के बीच का कोई ऐसा पॉइंट जहां जो पुल लगे, जो ग्रेविटेशन का फोर्स लगता है और ग्रेविटेशन का रिपेल फोर्स लगता है। मान के चलिए सन अपनी तरफ ग्रेविटी का काम कर रही होगी, सन की तरफ ग्रेविटी खींच रही होगी और अर्थ भी अपनी तरफ ग्रेविटी खींच रही होगी, तो जहां ये मैच कर जाए, जहां ये जिससे जो भी बॉडी यहाँ है वो स्थिर रहे, जहां है वो वहीं रहे, तो उसको बोलते हैं लैग्रेंज पॉइंट। ऐसा वो पॉइंट जो दो ऑब्जेक्ट के बीच का जहां जो पुल फोर्स है वो एक्सक्लूड फोर्स के इक्वल हो जाए, तो इसको बोलते हैं हम लैग्रेंज पॉइंट। यहाँ इस पॉइंट में सैटेलाइट को रखा जाता है ताकि कम से कम फ्यूल खर्च हो। इस पॉइंट में रखेंगे तो वो सैटेलाइट अपने आप रोटेट करती रहेगी ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स दोनों लगा रही है, और सन भी लगा रहा है अपनी तरफ, अर्थ भी अपनी तरफ लगा रहा है, तो जिससे वो जो सैटेलाइट है वो बिना फ्यूल के, ये कम फ्यूल के बोल सकते हैं, वो रोटेट कर सकती है सन के चारों तरफ। तो आदित्य एल वन के बारे में मैंने बता दिया, लैग्रेंज पॉइंट के बारे में मैंने बता दिया। आगे चलते हैं, नॉर्मल इज गुड। तो अभी आईएमडी जो इंटर इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसने बोला कि नॉर्मल मानसून आएगा। तो बहुत बच्चों का मेरे पास कमेंट्स आया था, बहुत बच्चों का क्या, दो चार बच्चों का ही कमेंट आया था, बाकी लोग इंस्टा पे मेरे को मैसेज कर रहे थे। पता नहीं यहाँ <laughs> कमेंट करने में लगता है लोगों को शर्म आती है, क्या बात है, मेरे को समझ में नहीं आता। मेरे को इंस्टा पे मैसेज आते हैं कि सर प्लीज़ पढ़ा दीजिए, मानसून पढ़ा दीजिए, ये वो। भाई यहाँ आप कम से कम आंसर तो दे सकते हैं। रोज मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ तो बस 30-35 बच्चे कमेंट क्यों कर रहे हैं? आंसर इतना डिफिकल्ट होता है कि कोई बता नहीं पा रहा है। और जो आपको डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए ना कि सर ये पढ़ा दीजिए, वो पढ़ा दीजिए। आप इंस्टाग्राम पे मेरे को डीएम कर रहे हैं, चलिए कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ। जो हम आज मानसून पढ़ा देता हूँ मैं थोड़ा सा आपको क्या होता है, जो एग्जाम में पूछा जाएगा मैं पहले बाद में बता दूंगा, अभी पहले आपको समझा देता हूँ। एग्जाम में जो पूछा जाएगा वो भी मैं आपको बता दूंगा, उससे ज़्यादा CAPF या किसी भी डिफेंस पेपर में नहीं पूछा जाता है, क्योंकि आपको डिटेल में आंसर नहीं लिखना है, आपको केवल आंसर टिक करना है। तो देखिए जब समर की बात, जैसे अभी की बात क्या होती है कि हमारी जो लैंड है, आपको पता है लैंड जो है वो जल्दी गर्म हो जाती है। तो जैसे लैंड पे जब आपको पता है यहाँ बहुत ज़्यादा जो सन की रेज आती हैं वो लैंड पे आती हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हीट कर जाती है लैंड। तो हीट करने से क्या होगा, यहाँ लो प्रेशर बनता है। याद रखिएगा जब भी जहाँ पे भी ज़्यादा गर्मी होगी वहाँ लो प्रेशर बनता है। जैसे इक्वेटर की बात करिए तो इक्वेटर पे जितनी भी कंट्री है वहाँ सब पे लो प्रेशर बनता है, तो यहाँ लो प्रेशर बन जाता है। और ये जो पानी है यहाँ इतनी गर्मी होती है लेकिन ये कम गर्म हो पाता है, तो यहाँ हाई प्रेशर बनता है, क्योंकि लैंड जो है वो ज़्यादा गर्म हो जाता है, पानी इतना जल्दी गर्म हो ही नहीं पाता है, तो यहाँ हाई प्रेशर बन जाता है। तो जब विंड फ्लो होती है वो कैसे फ्लो होती हैं, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ फ्लो करना शुरू करती हैं। तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर जब फ्लो करना शुरू करती हैं तो रास्ते में उन्हें मिलता है क्या, पानी। आपको पता है रास्ते में देखिए सब पानी मिल रहा है, तो ये सारी विंड क्या करती है, पानी को लेते हुए इंडिया की तरफ आती है। तो अब इंडिया की तरफ ये आ गई विंड और इंडिया में बारिश होती है। इंडिया में जब ये घुसती है तो दो डायरेक्शन की तरफ से घुसती हैं। अगर आप फोटो में देख पा रहे हैं तो दो डायरेक्शन में घुसती हैं। एक तो हम इसे बोलते हैं ये वाली ब्रांच जिसे हम बोलते हैं अरेबियन ब्रांच, और एक बोलते हैं बे ऑफ बंगाल ब्रांच। तो एक सवाल ये बनता है कि जो ज्यादा बारिश है वो किस ब्रांच की तरफ से होती है, तो याद रखिएगा जो अरेबियन सी वाली ब्रांच है इधर से ज्यादा बारिश होती है। बे ऑफ बंगाल की बारिश, मतलब इन दोनों में अगर कंपैरिजन करेंगे अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में, तो अरेबियन सी वाली जो ब्रांच है उसमें ज्यादा बारिश होती है, बे ऑफ बंगाल वाली में आ, कम बारिश होती है, बस आपको ये याद रखना है। और सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ होती है, तो मायासोरम एक खासी जो हिल है वहाँ जगह है, या चेरापूंजी, ये नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो ये हमारी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो गई। और ये किसकी वजह से होती है जो आपसे पूछा जाएगा, समर जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, तो ये जो होता है इसको बोलते हैं हम साउथ वेस्ट मानसून। याद रखिएगा साउथ वेस्ट डायरेक्शन से आता है, इसीलिए हम इसे साउथ वेस्ट मानसून बोलते हैं। ये जेट स्ट्रीम, एक जेट स्ट्रीम्स भी होती हैं, वो अब यार फिर वो नया टॉपिक हो जाता है। बस आप ये याद रख लीजिए कि ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम की वजह से यहाँ साउथ वेस्ट मानसून आता है, या जिसे हम समर में मानसून बोलते हैं। वो किस स्ट्रीम की वजह से आता है? जेट स्ट्रीम कुछ नहीं होता, जेट स्ट्रीम एकदम शांत विंड होती हैं जो बहुत हाई एटमॉस्फेयर में फ्लो कर रही होती हैं। तो जो गर्मियों में जो बारिश होती है वो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम की वजह से होती है। ऐसी विंटर वाले मानसून को हम बोलते हैं, क्या कहते हैं, ये जो विंटर वाले को हम नॉर्थ ईस्ट मानसून बोल देते हैं। और ये होता किस वजह से? ये होता है वेस्टर्नली जेट स्ट्रीम की वजह से। तो आपको याद रखना है किसकी वजह से होता है, ये वेस्टर्नली जेट स्ट्रीम की वजह से होता है। लिख देता हूँ या वेस्टर्नली जेट स्ट्रीम, इसको हम रिट्रीटिंग मानसून भी बोल देते हैं, रिट्रीटिंग मानसून। अब क्या होता है सर्दियों में कि यहाँ अब भाई सर्दियों में धूप तो इतनी निकल नहीं रही है, अब धूप नहीं निकल रही ज़्यादा, तो यहाँ जो लैंड है वो अब वहाँ इतनी गर्मी हुई नहीं, तो यहाँ बन गया हाई प्रेशर, और जो पानी था वो अभी भी गर्म है थोड़ा सा, तो यहाँ बन गया लो प्रेशर। तो आपको पता है विंड तो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर ही फ्लो करेंगी, तो फिर ये क्या करती हैं, तो ये यहाँ से उल्टा फ्लो करना शुरू करती हैं, तो इसे हम बोलते हैं रिट्रीटिंग मानसून। रिट्रीटिंग मानसून होता है तो आपको पता है नीचे हमारा केरला, तमिलनाडु, यहाँ पे बारिश होती जाती है, क्योंकि ये जो जब वापस आती है विंड तो यहाँ वाले रीजन से पानी उठा लेती है और फिर ये बारिश करती है यहाँ पे और यहाँ पे। और सर्दियों में जो है वो याद रखिएगा, एक आपने सुना होगा सर्दियों में जब बारिश होती है, सर्दियों में जो बारिश होती है वो होती है आ, क्योंकि आ, आपने सुना होगा कि यूपी और दिल्ली में सर्दियों में बारिश हो रही है, इसको बोलते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस। वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस बोलते हैं, याद रखिएगा मेडिटेरियन वाले रीजन से जब बारिश आती है, ऐसे ऐसे बारिश आती है सर्दियों में, तो यहाँ पे बारिश होने लगती है, इसको हम बोलते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस, या जिसे हम टेम्परेट साइक्लोन भी बोलते हैं। यह बहुत डिटेल बता रहा हूं मैं, इतना आपसे नहीं पूछा जाएगा, आपसे बस ये पूछा जाएगा किस जेट स्ट्रीम की वजह से होती है, और मैंने आपको बता दिया। आईटीसीजेड की एक बार फुल फॉर्म याद रखिएगा, आईटीसीजेड की फुल फॉर्म होती है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन। ये मैं किसी और दिन बताऊंगा आपको आईटीसीजेड के बारे में और डिटेल जानकारी, बस आपको पता होना चाहिए इसकी फुल फॉर्म आईटीसीजेड की, तो इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन बोलते हैं, तो आईटीसीजेड हो गया। और इससे ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। आ, अगर आप बोलेंगे तो मैं एल नीनो और ला नीनो भी आपको पढ़ा दूंगा, तो इसके लिए आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बोलिएगा, ये अलग से एक टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एल नीनो और ला नीनो, तो इससे भी सवाल पूछे जा चुके हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तभी मैं पढ़ाऊंगा ना नहीं पढ़ाऊंगा। आगे चलते हैं। Bat with sticky discs found in Meghalaya, तो बस इसका नाम याद रखना है, एक डिस्क फुटेड बैट, चमकादड़ मिली है, कहाँ मिली है? इस वाली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो कि मेघालय में। बस इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम याद रखना है, नोंगखेलियम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये कहाँ पर है? ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट की मेघालय स्टेट में। यहाँ पे केवल एक डिस्क फुटेड, एकदम डिस्क जैसी शेप की फुट की एक चमगादड़ मिली है, जिसका नाम वाम याद करने की जरूरत नहीं है, बस आपको याद रखना है डिस्क फुटेड बैट कहाँ मिली है, तो याद रखेंगे हमारा Nongkhyllem wildlife sanctuary, Meghalaya has yielded India first bamboo dwelling bat, bamboo dwelling bat. तो इसको ये भी बोल सकते हैं विद स्टिकी डिस्क। इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, अपने काम का जो है वो नोंगिलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि मेघालय में, यहाँ पे एक चमगादड़ मिली, बस इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा, नॉट दैट इंपॉर्टेंट। आगे चलते हैं। मेघालय, ये मेघालय में ही तो मायासुरम पड़ता है, जो खे-, मेघा, माया, मायासुरम ऐसे करके बोलते हैं। <laughs> ये खासी हिल में, ये पूछ सकते हैं किस हिल में है, तो खासी आपने सुना होगा गैरो खासी जयंतिया, तो खासी हिल मेघालय में, यहाँ पे बहुत ज्यादा बारिश होती है। आगे चलते हैं। PLI scheme and why they work. तो एक एडिटोरियल आया था अनअकैडमी के कोई राइटर थे महिपाल सिंह राठौर, आपने सुना ही होगा। <laughs> स्टडी आएगी, <laughs> सॉरी मैं इनको प्रमोट नहीं कर रहा, लेकिन बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मैं खुद इनको देखता हूँ, अच्छा पढ़ाते हैं बहुत। महिपाल सिंह राठौर, इनकी अलग से वीडियो आती थी, आ, इनका भी एक चैनल है यूट्यूब पे, तो इनका एक एडिटोरियल है। एडिटोरियल ये जो है ये मेनली सिविल सर्विस वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं फिर से बोल देता हूँ। लेकिन ये जो स्कीम है ये आपसे डायरेक्ट पूछी जा सकती है, पीएलआई स्कीम। तो याद रखिएगा इसकी फुल फॉर्म है production linked incentive scheme for large scale manufacturing sector. तो अभी क्या बोला गया है कि गवर्नमेंट कह रही है कि हम आपको, एक सेकेंड यार कुछ गड़बड़ हो गई, वन मिनट, हाँ गवर्नमेंट कह रही है कि अभी हम जो हैं ये पीएलआई स्कीम का फायदा एलईडी और एसी बनाने वाली कंपनियों को भी देंगे, और उन कंपनियों को देंगे जो इंडियन मेड, जो आत्मनिर्भर सामान बनाती हैं। अभी क्या होता है कि एलईडी हमें बनाना है या एसी हमें बनाना है, तो इसके लिए हमें क्या करना है, बहुत सारे पार्ट्स हमें बाहर से लेने पड़ते हैं। तो गवर्नमेंट कह रही है कि जो कंपनियां इंडिया में प्रोडक्शन, सारी चीज इंडिया में बनाएंगी, उसको हम इस स्कीम के तहत फायदा देंगे। इसमें कुछ नहीं है, इसमें इंसेंटिव मिलता है चार से छह परसेंट का ओवर मैन्युफैक्चर्ड गुड पे। ये पहले मोबाइल फोन और सर्टेन स्पेसिफिक कंपोनेंट के लिए था, अब इसमें और व्हाइट प्रोडक्ट्स जोड़े जा चुके हैं। व्हाइट प्रोडक्ट जैसे एलईडी और एसी को भी इसमें जोड़ दिया गया है कि इनको भी फायदा मिलेगा। ये पांच साल के लिए स्कीम है, पांच साल तक आपको फायदा मिलेगा। तो बस आपको याद रखना है पीएलआई स्कीम किससे रिलेटेड है, तो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है। जैसी जैसी जो जो कंपनी प्रोडक्शन बढ़ाएंगी, अ, इंडिया में आत्मनिर्भर को पैदा करेंगे, आत्मनिर्भर सब कुछ होंगी, तो उनको इसका फायदा मिलेगा। बस इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा कितना फायदा मिलेगा, तो चार से छह परसेंट का फायदा मिलेगा। इसके लिए बेस ईयर जो है वो उन्नीस बीस को चुना गया है और पांच साल तक ये फायदा मिलता रहेगा, इंसेंटिव मिलता रहेगा। तो ये छोटी सी स्कीम है पीएलआई स्कीम, और इससे जाने की जरूरत नहीं है। ये जो हम सोलर पावर वाली जितनी कंपनी है, जो फोटोवोल्टिक सेल बनाती है वो वाली कंपनी, और जितनी कंपनी वो जो बैटरी बनाती है, उन सबको ये P I, P L I scheme के तहत फायदा मिल रहा है अभी भी। तो इसमें जो दो नई चीज जोड़ी गई है उनका नाम याद रखिएगा, एसी और एल, एसी और एलईडी बल्ब्स, इनको जोड़ा गया। तो ये दो चीज को नई स्कीम में जोड़ा गया। आगे चलते हैं।
Amid high demand railway to run oxygen express train. तो याद रखिएगा ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन चालू हो चुकी है जो महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश आज फॉर द सर्विस. ये ऐसी कुछ दिखती है। ये अभी जो पहली ट्रेन चली है मुंबई से चली है, मुंबई से और भुवनेश्वर की तरफ जा रही है। भुवनेश्वर मतलब उड़ीसा की तरफ जा रही है कहीं। तो अभी ये बहुत जगह चल रही है, बहुत ज़रूरी है। कोरोना का भाई बहुत बुरा हाल है, तो मैं भी आप सब लोगों से अनुरोध करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीड करूँगा कि आप लोग सब अपने घर में रहें और अपनी घर से आप पढ़ाई कर सकते हैं। पहली बात तो अब ऐसा नहीं है कि पहले सुविधाएं नहीं थी लोगों के पास, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन आज ऐसा टाइम नहीं है कि आप लोगों के पास सुविधा ना हो। हर किसी के पास एंड्रॉयड तो है ही यार, मेरी वीडियो नहीं तो किसी की भी वीडियो देख के आप पढ़ सकते हो। यूट्यूब भरा पड़ा है, यूट्यूब इतना भरा पड़ा है कि आप लोग थक जाएंगे लेकिन वीडियो ख़त्म नहीं होंगी। तो आप घर से पूरी तैयारी कर सकते हैं और आपको अगर ये अपॉर्चुनिटी मिली है कि आप घर से रह के आप पढ़ सकते हैं तो प्लीज़ पढ़ने की कोशिश कीजिए और बाहर निकलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपने और अपने घर वालों को प्लीज़ ख्याल रखिएगा। तो ये छोटा सा न्यूज़ था जनहित में जारी। आगे चलते हैं। Myanmar shadow government want invite for Asian crisis talk. Myanmar shadow government क्यों लिखा है? आपको पता है कि म्यांमार में क्या हुआ कि तख्ता पलट हो गया है। जो ओंग सुंग सी की जो सरकार थी उसको गिरा दिया। किसने गिरा दिया? वहां की आर्मी ने। वहां की आर्मी ने नए रूल्स बना बना के उसकी सरकार को गिरा दिया, तो इसीलिए इसे बोला गया शेडो गवर्नमेंट। उसकी छाया है, गवर्नमेंट नहीं ओरिजिनल, शेडो गवर्नमेंट है जो चाह रहे हैं कि हमें एशियन जो एशियन जो हमारा टॉक्स होती हैं उसमें हमें इंक्लूड किया जाए इन गवर्नमेंट को। तो अब देखते हैं क्या होता है। आ, मुझे नहीं लगता इंक्लूड किया जाएगा क्योंकि कोई गवर्नमेंट तो है नहीं, आर्मी वालों को थोड़ी इंक्लूड करेंगे। एशियन तो एक ग्रुपिंग है ना टेन नेशन की है, इलेक्टेड जो डेमोक्रेटिक पार्टीज के जो बंदे हैं वो आके डिस्कशन करते हैं। तो इनको पता नहीं अब इंक्लूड करेंगे कि नहीं। अपने काम का कुछ नहीं है, अपने काम का जो है वो एशियन कंट्रीज कितनी है, एशियन कंट्री टेन कंट्री है, याद रखिएगा। इंडिया एशियन का पार्ट है, पूछा जाता है तो नहीं, India is not a member of ASEAN. फिर आरसीईपी इसी के अंदर आता है, याद रखिएगा एशियन के अंदर आरसीईपी आता है, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। इनके बीच में जो आदान प्रदान होता है ट्रेड का उसे बोलते हैं आरसीईपी। तो इंडिया आरसीईपी का भी पार्ट नहीं है, ना इंडिया एशियन का पार्ट है, ना इंडिया आरसीईपी का पार्ट है। इंडिया पहले आरसीईपी का पार्ट हुआ करता था, लेकिन क्यों ड्यू टू क्या हुआ कि थोड़ा हमारे चाइना के साथ हमारे रिश्ते खराब हो गए। रीजन बीइंग कि जी जितनी कंट्री हैं हमारे साथ गुड्स में तो ट्रेड करने के लिए तैयार रहती हैं कि हम सामान में ट्रेड करेंगे, लेकिन सर्विसेज में तैयार नहीं होती हैं। और आपको पता है कि इंडिया की जो है वो सर्विसेज ज़्यादा मजबूत है, हम सर्विसेज दे सकते हैं, हम इतने गुड्स सप्लाई नहीं कर सकते। तो इस पर कुछ बहस हो गई थी, इसलिए इंडिया आरसीपी से बाहर निकल गया खुद के खुद। तो अब याद रखिएगा India is not a member of ASEAN and not a member of RCEP. कितने मेंबर आते हैं एशियन में? तो दस कंट्री आती हैं। इसकी ट्रिक जो याद है वो एमबीबीएस कर सकते हैं आप, आपको याद करने के लिए एमबीबीएस, एमबीबीएस करके हम आईपीएल, आईपीएल, आईपीएल क्या होता है? आईपीएल क्रिकेट का होता है, आईपीएल क्रिकेट का टीवी पर देखेंगे। ये इसकी जो है दस कंट्री हैं, म्यांमार, ब्रूनई और इसको क्या बोल देंगे, अरे एमबीबीएस, हाँ एक सेकेंड मैं कुछ गलत बता दिया क्या, शायद ये गलत फोटो लग गई है यार, चलिए कोई बात नहीं, मैं देख के बताऊंगा। और इससे क्या कहते हैं, अ, सिंगापुर, और ये हमारा हो गया इंडोनेशिया, ये हो गया हमारा फिलीपींस, ये लाओस, और ये थाईलैंड, और ये वियतनाम। तो ये हमारी सारी कंट्री हो गई, अ, जो थी। और क्रिकेट, हाँ सी तो रह गया, <laughs> सॉरी थोड़ा डाउट हो गया ये बी के चक्कर में, सी को बोलते हैं कैम्बोडिया। तो ये हमारी सारी कंट्री हो गई, कैम्बोडिया, ये हमारी ब्रुनेई, कैम्बोडिया, अ, इंडोनेशिया, लाओ, मलेशिया, हाँ मलेशिया, मलेशिया ठीक है, और म्यांमार, और फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम, ये सारी हमारी कंट्री हैं, आप पढ़ सकते हैं। और आज का क्वेश्चन, हाँ आज का क्वेश्चन क्या है, सार्क में कौन कौन सी कंट्री है? सार्क में टोटल आठ कंट्री है, उनका आठों का आठों का नाम बताएंगे। बहुत इजी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ सार्क कंट्री के बारे में। आगे चलते, the ordinance route is bad, repromulgation worse. तो अभी क्या हो रहा है कि ऑर्डिनेंस के बारे में रोज डेली आता है आपके लिए। मैं इसमें डिटेल एडिटोरियल नहीं जाऊंगा कि ऑर्डिनेंस अच्छा है कि बुरा है, क्यों लाती है सरकार, अपने काम का नहीं है। याद रखने की बात है जो आपके एग्जाम में आएगा, मैं अननेसेसरी आपको बर्डन नहीं डालूंगा। ऑर्डिनेंस के बारे में आपको याद रखना है। ऑर्डिनेंस कौन ला सकता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी ला सकता है और गवर्नर भी ला सकता है। अगर सेंट्रल में लगाना है या पूरे देश में लगाना है तो प्रेसिडेंट लाएगा, छोटी सी जगह या स्टेट पर लगाना है तो गवर्नर लाएगा। वन टू थ्री आर्टिकल है और इसको लिखना है टू वन थ्री, ये दो आर्टिकल हैं जिनके तहत ऑर्डिनेंस ला सकता है। ऑर्डिनेंस जो है वो not a parallel power, not a parallel power, जैसे लेजिस्लेटिव पावर होती है ऐसी पैरेलल पावर नहीं है ये। अनस जो बहुत ज़्यादा सरकमस्टेंसेज आ जाएं, जिस सरकमस्टेंस की हमारी मजबूरी हो जाए कि ऑर्डिनेंस लाना ही लाना है, तब लाया जाता है। ऑर्डिनेंस कब लाया जाता है? तब या तो एक हाउस, या तो लोकसभा या राज्यसभा, इन दोनों में से या तो दोनों सेशन में ना हो, या तो दोनों ना चल रहे हो, या इनमें से कोई एक भी ना चल रहा हो, तो भी ऑर्डिनेंस को हम लाते हैं, ऑर्डिनेंस को लाते हैं और ऑर्डिनेंस को हम पास कर देते हैं। जैसी नया सेशन हमारा लगेगा, जैसे हमने ऑर्डिनेंस लाया उसके विद इन सिक्स वीक्स हमें ये ऑर्डिनेंस को पास करना पड़ता है बाय पार्लियामेंट। याद रखिएगा, अगर स्टेट ला रही है तो स्टेट की जो लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल है वहां से पारित करना पड़ेगा, और अगर, अ, सेंटर में आ रही है तो विद इन सिक्स वीक्स लोकसभा और राज्यसभा से वो ऑर्डिनेंस पास होना चाहिए। अगर वो ऑर्डिनेंस पास नहीं होता है तो उस ऑर्डिनेंस को रद्द माना जाएगा। मैक्सिमम टाइम कितना है कि दो हाउसेस के बीच के मिलने का वक्त कितना है, सिक्स मंथ्स मिनिमम टाइम है कि दो हाउसेस को मिलना ही मिलना पड़ेगा। आपको पता है ना विंटर सेशन, समर सेशन, तो और एक मानसून सेशन होता है, तो विद इन सिक्स मंथ्स के बीच में आपको पता है दो हाउसेस के मिलने का वक्त होता है, तो ऑर्डिनेंस का मैक्सिमम टाइम कितना होता है? तो six months plus six weeks. Six months में तो कोई सत्र मिलेगा ही, तो मैक्सिमम टाइम बता रहा हूं मैं, six months plus six weeks जो होता है किसी ऑर्डिनेंस का मैक्सिमम टाइम रहता है। तो ये पूछ सकते हैं मैक्सिमम टाइम कितना होता है, six months plus six weeks. तो ये ऑर्डिनेंस के बारे हो गई। फिर ऑर्डिनेंस जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया लाता है उसको जुडिशियली रिव्यू हो सकता है क्या? तो हाँ, बाय 44 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो ऑर्डिनेंस आता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के ऊपर, उसका जुडिशरी जुडिशियल रिव्यू कर सकती है। तो ये भी मैंने आपको बता दिया। इससे जो जो सवाल बन सकते थे मैंने आपको सारे बता दिया ऑर्डिनेंस से रिलेटेड, और आपको ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, not that important for your exam. जो मैं यहाँ बता रहा हूँ बस वो इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं।
A huge costly mistake. तो अभी केन बेतवा प्रोजेक्ट जो है वो डल चुका है, अपने काम का कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं जिससे पर्यावरण को बहुत नुकसान होगा, ये होगा वो होगा। कुछ आपके एग्जाम में जो पूछा जाएगा बस ये केन बेतवा रिवर कहाँ की रिवर है, कहाँ से निकलती है। तो केन बेतवा रिवर जो है वो एमपी की रिवर है, दोनों निकलती ओरिजिनेट करती हैं एमपी से और दोनों ट्रिब्यूटरीज हैं यमुना रिवर की। याद रखेंगे यमुना की ट्रिब्यूटरी सबसे बड़ी कौन सी है, एक सवाल यही बन जाता है, यमुना की सबसे बड़ी लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी कौन सी है यमुना की? तो, तो, अरे सॉरी मैं बता देता हूँ आपको, आज का क्वेश्चन यही है कि यमुना की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी कौन सी है और केन बेतवा रिवर जो है वो ओरिजिनेट करती है एमपी से, ट्रिब्यूटरीज है यमुना की। फिर अब ये जो केन बेतवा को लिंक करना है, इन दोनों रिवर को लिंक क्यों करना है? क्योंकि केन में बहुत ज्यादा पानी है और बेतवा में पानी है नहीं, तो केन का पानी जो है हम बेतवा में जा सके और वहां के लोगों को फायदा हो सके, यूपी में भी क्योंकि फ्लो करती है ये रिवर, तो यूपी के लोगों को फायदा हो सके, इसलिए इंटरलिंकिंग रिवर प्रोजेक्ट को बनाया गया है। तो केन मीट करती है, मीट करती है यमुना से in Banda district of UP, और बेतवा जो मीट करती है यूपी से, ये नहीं पूछा जाएगा कान कान नदी मिलती है। और ये किस, ये सबसे लास्ट वाला point, Ken river passes through Panna tiger reserve, ये एमपी में है ना, आपको पता है पन्ना टाइगर रिजर्व, यहाँ सबसे ज्यादा टाइगर भी पाए जाते हैं, टाइगर सबसे ज्यादा पॉपुलेशन एमपी में ही है, एमपी में सबसे ज्यादा टाइगर पाए जाते हैं। तो केन रिवर जो है वो पास कर रही है पन्ना टाइगर रिजर्व से। यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूछा जाएगा Ken Betwa river link project से कि केन जो है वो किस टाइगर रिजर्व या किस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पास करती है। तो ये या ये पूछ लेंगे कि पन्ना टाइगर रिजर्व के बीच में से कौन सी रिवर पास होती है, तो दोनों सवाल हो सकते हैं। तो आपके लिए बस ये इंपॉर्टेंट है और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, news dot not that important. आगे चलते हैं। RBI setup committee to review working of ARC. ARC क्या होता है? असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। याद रखिएगा असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को बनाने के लिए आरबीआई ने एक पैनल का गठन करा है। बस आपको याद जो रखना है किसका है ये, सुदर्शन सेन, इनका ये फॉर्मर डायरेक्टर रह चुके हैं आरबीआई के, तो इनकी उपलब्धि, इनकी उपस्थिति में, हाँ इनकी उपस्थिति में <laughs> ये सिक्स मेंबर की कमेटी है, ये रिपोर्ट सबमिट करेगी विद इन तीन मंथ। किसके ऊपर? असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज के ऊपर। बस आपको ये पूछा जाएगा और कुछ नहीं पूछा जाएगा। किस कंपनी, या तो ये पूछ लेगा कि असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को हेड कौन कर रहा है, तो सुदर्शन सेन, या सुदर्शन सेन किस कंपनी को, किस कमेटी को हेड कर रहे हैं, तो एआरसी की कंपनी को, कमेटी को हेड कर रहे हैं। तो ये पूछा जाएगा और कुछ नहीं पूछा जाएगा। आगे चलते हैं। CEC and EC test positive for COVID nineteen. अब ये बताइए इन दोनों को भी अभी तो नए नए बने थे दो तीन दिन पहले, सुशील चंद हमने पढ़ा था इनके बारे में, तो हम ये थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इलेक्शन कमीशन के बारे में। तो आर्टिकल 324 में लिखा गया इलेक्शन कमीशन के बारे में, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इनको अपॉइंट करता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, और इन तीनों की सैलरी जो होती है सेम होती है। अगर इनको रिमूव करना है तो रिमूव कैसे होंगे? रिमूव होंगे by special majority, special majority से रिमूव होंगे। जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव किया जाता है वैसे इनको रिमूव किया जाएगा। इनको प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट नहीं मिला हुआ है। नो प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट का मतलब क्या है कि इन्हें प्रेसिडेंट अपॉइंट तो कर सकता है लेकिन प्रेसिडेंट इन्हें निकाल नहीं सकता।
फिर इनकी कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन का जिक्र नहीं है कि सीईसी बनने के लिए क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, वो कोई जिक्र नहीं है। ये छः साल के लिए, पैंसठ साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं और ये इनका कोई टेन्योर फिक्स नहीं, मतलब टर्म फिक्स नहीं है, कितने भी बार के लिए नंबर ऑफ टर्म्स के लिए अपॉइंट किए जा सकते हैं कि एक बार चार बार सीईसी सेम पोस्ट अप्लाई कर सकते हैं। और जब ये रिटायर हो जाते हैं तो किसी और ऑफिस को भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर ये चाहें तो, ऐसा इसके बारे में लिखा हुआ है। तो ये मैंने छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको सीईसी के बारे में बता दी। इनको पॉजिटिव हो गए हैं, कोरोना पॉजिटिव, अब देखते हैं क्या होता है। बहुत हालत बुरी यार, कोई भी हो रहा है। हाँ, तो अभी हमारी जो हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री का जो सीरीज चल रहा है उसको हम आगे बढ़ाते हुए आगे चलते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री में हम क्या क्या पढ़ लिए हैं, हम सारे एक्ट्स पढ़ लिए हैं। फिर हम जितने भी सेटलमेंट है, परमानेंट सेटलमेंट, रैयतवारी सेटलमेंट, महलवारी सेटलमेंट, वो सब पढ़ लिए हैं। फिर हमारा जो फेज आए थे, तीन फेज, इंडस्ट्रियल फेज जो आया था और जो भी तीन फेज आए थे हमने उनको मॉडरेट और एंग्लिस्ट, वो मॉडरेट बोल रहा हूँ, एंग्लिस्ट ओरिएंटलिस्ट कंट्रोवर्सी कि अंग्रेज लोग अच्छे हैं कि जो इंडिया के लोग हैं वो अच्छे हैं, वो कंट्रोवर्सी हमने कंप्लीट कर ली। आ, तो अब हम जो मेन, अब आपकी मॉडर्न हिस्ट्री जो चालू होती है वो यहाँ से शुरू होती है, रिवॉल्ट ऑफ 1857। देखिए मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ा रहा हूँ, आपके पूरे नोट्स बन जाएंगे। जिन बच्चे, जो नए बच्चे जो पहली बार देख रहे हैं मेरा लेक्चर, तो पुराने लेक्चर आप जाके देख सकते हैं। जो भी मैंने न्यूज़ पढ़ाई है उसके लास्ट में हम अपनी हिस्ट्री कवर करते हुए जा रहे हैं, हिस्ट्री का रिवीजन करते हुए जा रहे हैं। तो मैं अपने नोट्स के पार्टी आपको डाल रहा हूँ ताकि आपको नोट्स बनाने में भी आसान हो जाए और पढ़ना कैसे, रिवीजन कैसे करना है इन नोट्स से वो आसान हो जाए। अब रिवोल्ट ऑफ 1857 में सारी प्रॉब्लम थी। अगर ये तो एक्चुअली मैंने मेंस पर्सपेक्टिव से अपने नोट्स बने ताकि मेंस में भी इससे कुछ आंसर लिख सकें, लेकिन आपका जो प्री है, प्री बोल रहा हूँ, आपका जो पेपर वन है उसमें कोई आंसर नहीं छूटेगा, इसकी भी मैं गारंटी लेता हूं। देखिए रिवोल्ट ऑफ 1857 में बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे। पहला इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या था, पॉलिसीज वर एक्सप्लॉइटेड, क्योंकि जितने भी बाहर के लोग थे, अंग्रेजी लोग थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे, उनकी पॉलिसी जो थी वो एक्सप्लॉइटेड थी, तो इसीलिए इनकी इकोनॉमिक प्रॉब्लम ये थी। फिर एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम क्या थी, तो एक्सेसिव करप्शन था जुडिशरी में, पुलिस में, आपको पता है बहुत ज़्यादा करप्शन था, वो तो आज भी है। इंडियंस को सुपीरियर जॉब ही नहीं मिलती थी, इंडियन केवल हवलदार तक जा सकते थे, ऊपर हायर पोस्ट उन्हें मिलती ही नहीं थी। फिर सोशल इश्यूज क्या आते हैं, सोशल इश्यूज क्या आते हैं कि Britishers are foreigners did not make social link with Indian. तो ब्रिटिशर्स जो थे वो बाहर के लोग थे, उन्होंने कोई लिंक डेवलप ही नहीं किया, यहाँ के लोगों से कोई मिलना जुलना ज्यादा लिंक बढ़ाया ही नहीं। 1857 में तो इतना मिलना जुलना था ही नहीं अंग्रेजों का, उसके बाद शुरू हुआ है। तो उन्होंने सोशल प्रॉब्लम ये थी। फिर पॉलिटिकल प्रॉब्लम क्या थी, policy of annexation also take effect. आपको पता है इनकी पॉलिसी इतनी बकवास थी, पॉलिसी ऑफ एनेक्सेशन की किसी पे भी कब्जा कर लिया, या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स आपने पढ़ा होगा, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत झांसी पे भी कब्जा कर लिया था कि किसी का अगर बेटा नहीं है तो उस पर अंग्रेजों का हुकूमत होगी। तो बहुत सारी इनकी पॉलिसीज एक्सप्लॉइटेटिव थी, तो ये पॉलिटिकल इश्यूज हो गए। रिलीजियस इश्यूज क्या थे, रिलीजियस में क्या इशू थे कि मिशनरी आने लगे। आपको पता है ना मिशनरी आए थे किस एक्ट के थ्रू आए थे, आ, जो चार्टर एक्ट है, आपने पढ़े ना चार्टर, चार्टर एक्ट ऑफ 1813 के थ्रू मिशनरी आए थे आपको इंडिया में, जिसमें एक लाख रुपए सैंक्शन भी हुआ था। और मोनोपोली जो है वो दो चीज में बची थी बस, ट्रेड विद चाइना और ट्रेड विद टी। ये आपको पता है ना चार्टर एक्ट 1813 में आप बच्चों को पढ़ा चुका हूं, उसमें आया था ना जिक्र कमिंग ऑफ मिशनरी।
ये वही है, मिशनरी आने लग गए थे, तो यहाँ के लोगों को ये खतरा हो गया था कि मिशनरी आ रहे हैं तो हमारे धर्म परिवर्तन करा देंगे, तो इसलिए और परेशान हो गए थे लोग। रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट 1850, ये सन भी याद रखिएगा, कभी-कभी पूछ लेता है। ये एक एक्ट पास किया गया कि रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट हो गया था 1850 का। फिर अबॉलिशन ऑफ सती, आपको पता है सती प्रथा हमारे यहाँ चली आ रही थी, किसने करी थी अबॉलिशन ऑफ सती, किसने खत्म करी है? तो बेंटिक। ये भी पूछा जाता है, मैंने इसलिए आगे लिख दिया है कि अबॉलिशन ऑफ सती किसने खत्म करी थी प्रथा को, बेंटिक ने। विडो रीमैरिज, विडो रीमैरिज में किसने करना शुरू किया था? तो डलहौजी ने। Promotion of education for girls, तो एजुकेशन के गर्ल्स को पहले लोग पढ़ाना नहीं चाहते थे, लेकिन अंग्रेजों ने बहुत अच्छा काम करा कि उन्होंने कही कि नहीं गर्ल्स को भी हम लोग पढ़ाएंगे। तो ये थोड़ी जिनसे जो इंडियंस लोग थे वो नाराज थे, ये सारी वो पॉलिसीज हैं जिनसे इंडियन नाराज थे। अब इन सारी पॉलिसीज की वजह से इंडियन लोग नाराज थे, तभी तो उन्होंने रिवोल्ट करा था। ये सारी पॉलिसीज थी। फिर मिलिट्री में भी कुछ प्रॉब्लम थी। मिलिट्री में क्या था, यूनिफॉर्मिटी इन आर्मी नहीं थी, मतलब यूनिफॉर्म नहीं था। कोई बहुत, जो अंग्रेज लोग थे वो अपने आप को बहुत ज़्यादा अच्छा समझते थे, इंडियन लोगों को कुछ समझते ही नहीं थे, जबकि भाई पोस्ट तो सेम ही है ना। आज ऐसे थोड़ी हो सकता है कि मेजर को अलग अलग आप ट्रीट कर सकते हो। फिर सैलरी लो थी, इंडियन के जो लोग थे उनकी सैलरी लो थी, प्रमोशन उनको मिलता नहीं था। फिर इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट, ये कौन लाया था याद रखिएगा, पूछा जा चुका है, डलहौजी लेके आए थे इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट। फिर general service entitlement act, enlistment act लिखा है, general service enlistment act to serve. इसमें क्या था, जनरल सर्विस इनलिस्टमेंट एक्ट में कि कोई कहीं का भी हो वो कहीं पे भी हम उसे भेज सकते हैं। मान के चलिए कोई इंडिया का आदमी है, अब उस ये एक्ट जब लाए तो उसमें ये लिखा गया कि हम चाहें तो आपको इंग्लैंड भी लड़ने के लिए भेज सकते हैं। तो यहाँ के लोग तो परेशान हो गए कि हमें बाहर भेजने तो हमारा कुछ, हमारे साथ कुछ गलत करना चाह रहे हैं। तो ये एक्ट किसने लाया था, तो ये एक्ट कैनिंग लाए थे। फिर इमीडिएट प्रॉब्लम क्या आती है तो सबको ही पता है, Brown Bess replaced with Enfield rifle. ये मंगल पांडे वाली कहानी है। मंगल पांडे साहब ने मना कर दिया था कि हम ये ब्राउन ये वाली राइफल को यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये गाय और सुअर के मांस से कुछ उससे रिलेटेड बनती थी, तो ये सबसे इमीडिएट कॉज था, इसी के तहत तो रिवॉल्ट हो गया था। तो ये कुछ प्रमुख कॉज हैं, प्रमुख क्या मैंने सारे कवर कर दिए, आप स्पेक्ट्रम में इसके करीबन 30 से 35 पेज हैं, आप पूरा एक बार पढ़ लीजिए। जिन बच्चों को मेरे ऊपर विश्वास नहीं है आप 30 से 35 पेज पढ़िएगा, उसके बाद आप मिलाइएगा कि इसमें सारे पॉइंट मैंने इंक्लूड करे हैं या नहीं, आपको गारंटी सारे मिल जाएंगे। और आप पिछले भली सिविल सर्विस का पेपर उठा के देख लीजिए, भली आप अपने assistant commandant का उठा के देख लीजिए, भली आप cds का उठा के देख लीजिए, या आप भली एफ कैट का उठा के देख लीजिए। आपको अगर इससे बाहर कोई क्वेश्चन मिल जाए तो मेरे को कमेंट सेक्शन में फोटो पेस्ट करके भेज दीजिएगा, मैं गारंटी दे रहा हूँ। इतना सही रिवोल्ट ऑफ 1857 है और नहीं है कुछ। और जो सवाल बनते हैं इससे वो मैं बताता हूँ। देखिए प्लेसेस और लीडर, इससे बहुत ज्यादा सवाल बनते हैं। ये सबसे फेवरेट टॉपिक है हर एग्जामिनर का कि किन किन प्लेस में कौन कौन लीडर था। तो दिल्ली में दो थे, बहादुर शाह जफर एंड भक्त खान, इनको रटना पड़ेगा। लखनऊ में भी दो थे, बेगम हजरत महल और बिरजिस कादरी। तो बेगम हजरत महल के बारे में तो ये भी बोला जाता है कि ये जो है वो फ्लू कर गई थी नेपाल में या बांग्लादेश में कहीं चली गई, नेपाल में गई थी आई थिंक। ये भाग मतलब जब इनके साथ बुरा हो रहा था, जब इनको हार गई थी तो ये फ्लू कर गई थी नेपाल की तरफ। फिर कानपुर में कौन थे? कानपुर में भी दो थे, नाना साहेब और तांत्या टोपे। बरेली में कौन थे? तो खान बहादुर खान। फैजाबाद में कौन थे? तो अहमदुल्ला। झांसी में, झांसी की तो सबको पता है, झांसी की रानी, रानी लक्ष्मीबाई। आरा में कौन थे? तो कुंवर सिंह। बस इतने ही हैं जो आपको याद करने हैं, इससे ज्यादा मत याद कीजिएगा। फिर ये तो होगा इंडियन की तरफ से जो लड़ रहे थे, अब भाई अंग्रेजों की तरफ से भी तो लड़ रहे होंगे। तो दिल्ली में इनको सप्रेस करने का काम इन तीन लोगों को मिला। एनएचओ इसकी शॉर्ट फॉर्म है निकलसन, हुडसन एंड ऑट्राम। इन तीन लोगों को काम मिला था कि दिल्ली में जो ये रिवॉल्ट हो गया इसको दबाइए। तो ये तीन लोग आए थे ब्रिटिशर्स की तरफ से। कानपुर और लखनऊ में कॉलिन कैंपबेल आए थे, झांसी में हग रोज साहब आए थे और आरा में विंसो टेलर आए थे। तो इनका सरनेम याद रखिएगा, टेलर, इसका रोज, इसका कैंपबेल। इस शॉर्ट फॉर्म है सीआरटी और ये निकलसन, हुडसन, ऑट्राम ये दिल्ली की है शॉर्ट फॉर्म। तो ये जो है बस आपको इतना याद रखना है, इससे आपके आप पेपर उठा के देख लीजिएगा, इससे ज्यादा कोई बाहर की प्लेस ना पूछी गई है ना पूछी जाएगी। ये एक ये सवाल ये यहाँ आपका खत्म हो जाएगा 1857। केवल तीन ही पॉइंट है जो आपको याद रखना है। नेचर कैसा था ये भी पूछा जा सकता है कि सारी आर्मी पार्टिसिपेट करी थी क्या इनको नेचर के लिए, तो नहीं, पूरी आर्मी ने पार्टिसिपेट नहीं करा था, याद रखिएगा पूरी आर्मी ने पार्टिसिपेट नहीं करा था और इनको दबाया था। जो इंडिया के लोग थे उनको अंग्रेजों की तरफ से कौन लड़ रहा था भाई, अंग्रेजों की तरफ से भी तो इंडियन ही लोग लड़ रहे थे। तो इंडिया में कौन कौन लोग लड़ रहे थे? गोरखा और सिख, सप्रेस रिवॉल्ट। तो जो गोरखा और सिख लोग थे वो अंग्रेजों की तरफ से लड़ रहे थे और उन्होंने रिवॉल्ट को खत्म करवा दिया। All parts of India not participated, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पूछा जाता है कि रिवॉल्ट ऑफ 1857 में पूरा इंडिया पार्टिसिपेट करा था, तो नहीं, पूरा इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं करा था, ये केवल नॉर्थ रीजन में बना था और ईस्टर्न रीजन में ये रिवॉल्ट हुआ था। जमींदार और मनी लेंडर ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं करा था। ब्रिटिशर्स इसलिए जीत गए थे क्योंकि उनके पास एडवांस्ड वेपन थे और एडवांस्ड कम्युनिकेशन थे, इसीलिए वो लोग जीत गए थे, देयरफॉर विन। तो ये जो थी नेचर था रिवॉल्ट ऑफ 1857 का। तो ये पूरा 1857 आपका कवर हो गया है। आप सारे क्वेश्चन किसी भी मेंस, प्री, पीसीएस, आईएएस कहीं का भी उठा के देख लीजिए और इससे अगर आपका सवाल ना हो पाए तो आप जो बोले हो। आगे चलते हैं। तो आज का ये रिवॉल्ट ऑफ 1857 हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, इसके बाद अब हमारा जो मेन टॉपिक आता है वो हमारा 1858 आएगा, जो हमारा नया क्वींस प्रोक्लेमेशन आएगी, जिससे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का हम नाम चेंज करके वॉइसरॉय कर देंगे। उसके बाद क्या कहते हैं हमारे मूवमेंट्स आने शुरू हो जाएंगे। तो बहुत अच्छा चल रहा है हमारा हिस्ट्री का रिवीजन, देखते हैं कैसे चलता है। तो आज की न्यूज़ सारी कवर हो गई। I hope you like my lecture, please like share and subscribe. ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, मेरे को फॉलो कर सकते हैं। जो मैंने क्वेश्चन पूछा उनको कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताया करिए। मुश्किल से देखते लोग मान के चलिए 300 भी देख रहे हैं तो कमेंट मस्त 10 होते हैं। आज तक 3 दिन बाद भी कमेंट केवल 30 से 35 लोग के कमेंट है। मेरे को समझ में नहीं आता कि भाई इतने लोग देख रहे हैं, लाइक भी कर रहे हैं, लेकिन कमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं, पसंद नहीं आ रहा है क्या? और यार प्लीज़ शेयर कर दीजिए, क्योंकि रीच नहीं हो पा रही है, जितनी मैं मेहनत कर रहा हूँ उतना <laughs> मेरे को आउटपुट नहीं मिल रहा है, सच बता रहा हूँ। तो प्लीज़ शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग। तो और ऐसे ही पढ़ते रहिए, घर से बाहर मत निकलिए। जो मैंने आज क्वेश्चन पूछे उनका जवाब देंगे। सीधे मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। And also you can buy courses on Study Funda and from their app, and also follow Study Funda on Telegram and Instagram. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Signing off today, take care, bye bye.